नमस्कार, vandana joshi चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको उच्च रक्तचाप या high blood pressure जो हो जाता है उसके लिए मैं दो दवा बताने जा रही हूँ। अभी मेरे नाती को जो बीस वर्ष का है उसको थोड़ा सा ब्लड प्रेशर हो गया था, तो हम सब घबरा गए थे। फिर डॉक्टर को भी दिखाया तो ठीक, वो ठीक भी हो गया, लेकिन फिर किसी ने मुझे ये दवा बताई तो उसको हमने दी, तो उससे उसको बहुत आराम हुआ। क्योंकि आजकल की जो युवा पीढ़ी है वो गलत खान पान, जैसे बाहर का खाना ज़्यादा पसंद करती है, इसलिए हम अपने परंपरागत खाना हम अपने बच्चों को खिलाना भूल गए हैं। तो उसके लिए मैं यही आपसे विनती करती हूँ कि बच्चों को अपने घर का खाना ज़्यादातर खिलाएं और बाहर का खाना खाने से उन्हें मना करें। तो उसके लिए मैंने ये लिया है, ये एक प्याज है जो मैंने कद्दूकस करके रखा है और शहद है जो उसको बराबर मात्रा में हमें लेना है। अब मैं कद्दूकस किया हुआ प्याज इसमें डाल रही हूँ साफ कपड़े में और इसको निचोड़ के इसका रस निकाल लेंगे। ये बहुत अच्छी दवा है क्योंकि मैं तो प्याज वगैरह खाती नहीं, इसलिए मेरे को ब्लड प्रेशर रहता है, लेकिन मैं ब्लड प्रेशर की गोली खाती हूँ, पर प्याज मुझे चलता नहीं है, इसलिए मैं ये दवा नहीं ले पाती हूँ। तो ये एक चम्मच के करीब प्याज का रस है। अब ये इसमें एक चम्मच हम शहद डालेंगे। ये एक चम्मच हमने शहद डाला। अब ये इसमें मिला लेंगे और बस ये तुरंत निकाल के, और आप अगर पाँच सात दिन लेंगे तो इससे बहुत आराम मिलता है। और प्याज का रस जो है खून में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कम करके और दिल के दौरे को भी ये रोकता है। और हमारे स्नायु संस्थान, नर्वस सिस्टम के लिए भी एक टॉनिक का काम करता है, खून साफ करता है, पाचन में सहायक है और हमारे हार्ट की जो क्रिया है उसको सुधारने वाला है। अगर आपको नींद नहीं आती तो वो आपको अनिद्रा से रोकने वाला भी है। और शहद जो है शरीर पर अच्छा प्रभाव डालता है, ये रक्त वाहिनियों की उत्तेजना को घटा देता है और उनको सिकोड़ कर उच्च रक्तचाप घटा देता है। तो ये प्याज का रस और शहद अगर आप बराबर मात्रा में लेंगे तो पाँच सात दिन लेकर आप देखें, इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। अब ये ये तो हो गया प्याज का रस और शहद, और जो मैं लेती हूँ वो मैं आपको बता रही हूँ। ये मैंने आधा आधा कप पानी लिया है और ये आधा नींबू लिया है। अब ये आधा कप पानी में ये आधा नींबू निचोड़ लीजिए। ये मैंने आधा नींबू इसमें निचोड़ लिया है। अब इसको दिन में आप, अगर आपको ज़्यादा high blood pressure ज़्यादा है और उससे तुरंत लाभ पाना है तो इसको दो दो घंटे में आप दिन में दो या तीन बार लेने से इससे लाभ होता है। और इसके प्रयोग से जो हमारे रक्तवाहिनी जो जो होती है उसकी कठोरता को वो दूर करता है और उसमें लचक और कोमलता आती है और जो nimbu है वो हृदय को शक्ति देता है और इसके सेवन से हार्ट फेल का भय नहीं रहता है। तो यदि आपको उच्च रक्तचाप है, high blood pressure है और आप आप अगर ये नेचुरल दवा लेना चाहते हैं तो आप ये ले सकते हैं। ये आधा कप पानी में आधा nimbu निचोड़ कर आप ले सकते हैं। और अगर आप प्याज खाते हैं तो प्याज का एक छोटे प्याज का रस बराबर, मतलब एक एक छोटे प्याज का रस एक चम्मच के बराबर निकलेगा और एक चम्मच शहद, ये बराबर मात्रा में आप इसको दिन में एक बार कभी भी ले सकते हैं। तो इसलिए ये मैं संदेश देना चाहती हूँ कि यदि आपको high blood pressure है और आपको फ़ायदा नहीं हो रहा है और नींद नहीं आती है तो आप ये लेकर देखिए, तो इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। तो यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिए।